Welcome to Sarika study academy. तो आज Class 8 का Hindi workbook semester 2, इसका चैप्टर नंबर 2 है कच्छ की सैर, इसके सॉल्यूशन इस वीडियो में देखेंगे। तो फर्स्ट है, फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उसका क्रम अक्षर प्रश्न के सामने दिए गए बॉक्स में लिखिए। फर्स्ट है, यह नगर जैसा लगने वाला एक बड़ा गांव है, तो इसका सी आंसर है भचाऊ। सेकंड, कंडला क्या है, तो इसका डी आंसर है बंदरगाह। थर्ड, कच्छ में बेहतर जिनालय कहाँ है, तो इसका ए आंसर है मांडवी में। फोर्थ, सृजन कच्छ की कला का परिचय करने वाली एक डैश है संस्था। क्वेश्चन 2 है, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फर्स्ट है, सामखियाली को हम कच्छ का प्रवेश द्वार कह सकते हैं, प्रवेश द्वार आपका आंसर है। सेकंड, गांधीधाम में सिंधी प्रजा प्र-, पाकिस्तान में पाकिस्तान से आकर बस गई है, सिंधी ये आंसर है। थर्ड, हाजीपीरी में पीर का मज़ार है, मज़ार आंसर है। फोर्थ, गांधी स्मृति का स्थान आदिपुर में है, आदिपुर ये आपका आंसर है। फिफ्थ, सूरजबारी से कच्छ की यात्रा पूर्ण होती है, सूरजबारी ये आंसर है। क्वेश्चन 3 है, सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए। फर्स्ट है, कच्छ को हम म्यूजियम कह सकते हैं क्योंकि यहाँ अनेक दर्शनीय स्थानों का वैविध्य है। सेकंड, नखत्राणा लोकप्रिय स्थान है क्योंकि यह प्राकृतिक नजरों का केंद्र है, ब आंसर है। थर्ड, काला पहाड़ पर चढ़कर रेगिस्तान की झांकी करना, तो ये इसका अ आंसर है, एक अनूठा अनुभव है। क्वेश्चन 4 है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्य में लिखिए। फर्स्ट है, कच्छ के गांधीधाम नगर की क्या विशेषता है, इसका आंसर है गांधीधाम औद्योगिक कारखानों का नगर है, यह सिंधी प्रजा पाकिस्तान से आकर बस गई है। पेज नंबर 13 पे क्वेश्चन 2 है, भद्रेश्वर क्यों प्रसिद्ध है, तो इसका आंसर है भद्रेश्वर जैनों का अति प्राचीन यात्रा धाम होने के कारण प्रसिद्ध है। यहाँ जैनों का 2500 वर्ष पुराना संगमरमर से बना जिनालय है। क्वेश्चन फोर, 5 है, निम्नलिखित मुद्दों के संबंध में 4-5 वाक्य लिखे। फर्स्ट है मरुभूमि रेगिस्तान, तो इसका आंसर है जिस प्रदेश में दूर दूर तक रेत ही रेत दिखाई देती है उसे मरुभूमि या रेगिस्तान कहते हैं। मरुभूमि में वर्षा बहुत कम या बिल्कुल नहीं होती। यहाँ पानी के लिए दूर दूर तक भटकना पड़ता है। कहाँ कहाँ ऐसे स्थान होते हैं जहाँ भूमि से पानी निकलता है, ऐसे स्थानों को मरु उद्यान कहते हैं। मरुभूमि के लोग लोग प्राय ऊँट पर प्रवास करते हैं, इसलिए ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। क्वेश्चन फाइव का क्वेश्चन टू है, कच्छ के तीन बड़े शहर। तो इसका आंसर है मांडवी, भुज और मुद्रा, ये कच्छ के तीन बड़े शहर है। मांडवी अत्यंत सुंदर बंदरगाह है, यह बड़ा प्राचीन नगर है। यहाँ राजमहल, पवन चक्कियाँ तथा समुद्र तट दर्शनीय है। भुज वैभवशाली नगर है। यहाँ आयना महल, प्रा, प्राग महल, हिल गार्डन, स्वामीनारायण मंदिर, हिम हमीरसर हमीरसर, भुजिया पहाड़ आदि दर्शनीय स्थान है। मुद्रा में अनेक उद्योगों का विकास हुआ है। यहाँ कई प्राचीन इमारतें हैं। क्वेश्चन फाइव का क्वेश्चन थर्ड है, कच्छ में स्थित धार्मिक स्थल। तो इसका आंसर है भद्रेश्वर नारायण सरोवर, लखपत तथा हाजीपीरी ये कच्छ के मुख्य धार्मिक स्थल है। भद्रेश्वर प्राचीन जैन यात्राधाम है। यहाँ संगमरमर से बना 2500 वर्ष पुराना जिनालय भूकंप से खंडित हो गया था। अब आधुनिक ढंग से उसका पुनर्निर्माण किया जा रहा है। नारायण सरोवर पौराणिक धार्मिक स्थान है। यह रामायण काल का माना जाता है। लखपत में सिखों का गुरुद्वारा है। हाजीपीर मुसलमानों का पवित्र स्थान है। क्वेश्चन फाइव का क्वेश्चन फोर है, कच्छ के ऐतिहासिक स्थल। तो इसका आंसर है साम सामखियाली के उत्तर में धोलावीरा एक ऐतिहासिक स्थान है। यहाँ भारत की अति प्राचीन मोहनजोदड़ो संस्कृति के अवशेष पाए जाते हैं। लखपत गुरु नानक की स्मृति से जुड़ा प्राचीन स्थल है। किसी समय यह एक समुद्र नगर था। यहाँ का किला पुराने इतिहास की याद दिलाता है। पेज नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन सिक्स, निम्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इसका फर्स्ट है, आप अपनी पाठशाला में से किस यात्रा किसी यात्रा पर गए हो तो उसका वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो इसका आंसर है, पिछले वर्ष दीपावली की छुट्टियां में हमारी पाठशाला की तरफ से माउंट आबू के प्रवास का आयोजन किया गया था। प्रवास में 45 विद्यार्थी और थ्री शिक्षक थे। आबू रोड तक की यात्रा हमने ट्रेन से की। आबू रोड में, आबू रोड से माउंट आबू जाने के लिए हम राजस्थान परिवहन निगम की बस में सवार हुए। दूर से आबू पर्वत दिखाई दिया। बस बस का मार्ग घुमावदार था। बस की गति भी बहुत धीमी थी। दोनों ओर भयानक खाइयाँ थी, लेकिन हरियाली और ठंडे पवन के झोंके सुख दे दे रहे थे। बहुत ऊंचाई पार करने के बाद हमारी बस रघुनाथ मंदिर के पास खड़ी हो गई। उस समय सुबह के दस दस बज रहे थे। उस उस समय वहाँ बड़ी चहल पहल थी। सड़कों पर मेटाडोर, जीपें और कारें दौड़ रही थी। जगह जगह टूरिस्ट गाइडों, सेंटरों, होटलों और यात्री आवासों के साइन बोर्ड लगे हुए थे। हम पहले से ही आरक्षित एक लॉज में उतरे। दो कमरे थे जिनमें आधुनिक सभा सुविधा थी, सुविधाएँ थी। भोजन और विश्राम के बाद हम ऐतिहासिक देलवाड़ा मंदिर देखने गए। वहाँ की कला देखकर हम दंग रह गए। देवरानी जेठानी मंदिर सचमुच बहुत सुंदर है। उनकी नक्काशी और शिल्प की बारीकी देखने लायक है। अगले दिन हम, हमने टोड रॉक और पोलो ग्राउंड देखा। फिर हम विश, विशिष्टाश्रम गए। अचलगढ़ पर स्थित भर्तृहरि की गुफा देखी। हम अमृता देवी के मंदिर भी गए। नखी तालाब में हमने नौका विहार का मज़ा लूटा। एक दिन हमने आबू के सबसे ऊंचे गुरु शिखर पर दत्तात्रेय के बाद चिन्ह चिन्हों के लिए के दर्शन किए। वहाँ के ऊंचे विशाल घट को बजाया और उसकी मधुर ध्वनि का आनंद लिया। हमने वहाँ के ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विद्यालय की भी मुलाकात ली। हम वहाँ तीन दिन रहे। सबने मिलकर खूब आनंद लिया। उस प्रवास की यादें अभी तक मेरे मन में ताज़ा है। क्वेश्चन टू है, अपने की हुई किसी यात्रा का वर्णन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए। तो इसका आंसर है चौदह Sadguru society Bhaktinagar Ahmedabad three eight zero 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 seven, बीस नवंबर दो हज़ार तेरह। प्रिय मित्र आरुषि, सप्रेम नमस्कार। आज सुबह की तुम्हारा, आज सुबह ही तुम्हारा पत्र मिला। यह जानकर बहुत खुशी हुई कि तुम्हारी माताजी अब पूरी तरह स्वस्थ हो गई है। हम दस दिन पहले कश्मीर दर्शन के लिए गए थे। दो दिन पहले ही वहाँ से लौटे लौटे हैं। पहले हम नैनीताल गए गए थे। उसके बारे में जैसा सुना था वैसा ही पाया। उसकी परिक्रमा करने में सचमुच बड़ा मज़ा आया। हम नैना देवी के दर्शन करने करने गए। देवी देवी की सुंदर मूर्ति ऐसी लगी जैसी अभी बोल उठेगी। हम फिर हम श्रीनगर गए। सचमुच सुंदर नगर है। हमने सारा नगर घूम घूम कर देखा। डल झील की सुंदरता ने हमारा मन मोह लिया। उसमें हमने शिक, शिकारे में बैठकर जल विहार का आनंद लिया। वुलर और मानसबल मानसबल जिले में झीलें भी हमें बहुत अच्छी लगी, लेकिन वे डल का मुकाबला तो नहीं कर सकती। श्रीनगर और पहलगांव के बीच केस, केसर की क्यारियों से आ रही खुशबू ने हमें मंद मदमस्त कर दिया। शालीमार और बाग में घूमते हुए हमें स्वर्ग के नंदनवन में घूमने के जैसे आनंद आया। मैंने वहाँ के कई स्थानों के फ़ोटो लिए और कुछ फ़ोटो तुम्हें भेज रहा हूँ। शेष मिलने पर तुम्हारा मित्र Alok. Page number fifteen question seven अपूर्ण कहानी को पूर्ण कीजिए। एक गांव था, उस गांव में एक गरीब किसान रहता था। उनके दो बेटे थे, बड़े का नाम रामू और छोटे का नाम। तो इसका आंसर है, एक गांव था, उस गांव में एक गरीब किसान रहता था। उनके दो बेटे थे, बड़े का नाम रामू और छोटे का नाम लखन था। रामू को खेलकूद का शौक था, उसे निशानेबाजी में भी बहुत रुचि थी। बड़ा होकर वह भारतीय सेना में भर्ती हो गया। छोटे बड़े जो छोटे बेटे लखन को खेतीबाड़ी का शौक था, उसने खेती की जिम्मेदारी संभाली और एक समृद्ध किसान बन गया। भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ। रामू ने बड़ी बहादुरी दिखाई, उसने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। लड़ाई खत्म होने पर सरकार ने उसे वीर चक्र प्रदान किया। सेना में उसे ऊंचा पद दिया गया। अब किसान बहुत खुश हुआ, खुश है। उसके बेटों ने जय जवान जय किसान का नारा सार्थक कर दिखाया है। क्वेश्चन एट है, दिए गए परिच्छेद का हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो इसका आंसर है, हिरन नदी की पश्चिम की तरह तरफ सूरज दादा विदा ले रहे हैं। संध्या के समय पक्षियों की टोलियां अपने घोंसलों की ओर उड़ रही है। भैंसों का झुंड और गाँव गायों का समूह अपने मालिक के घर की ओर लौट रहा है। उस समय रिमझिम रिमझिम वर्षा शुरू हुई। लोग असह्य गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे थे। केवल मनुष्य ही नहीं, पशु पक्षी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे। पेज नंबर सिक्सटीन क्वेश्चन नाइन, दिए गए शब्दों मिले ऐसे पहेलियां का निर्माण कीजिए। पहला है सितार, इसका आंसर है, आकाश में रहता हूँ, रात भर चमकता हूँ, दिन में छिप जाता हूँ। सूर्यास्त होने के बाद फिर निकल आता हूँ, चमचम चमक, चमचम चमकता हूँ, रहता हूँ मौन, प्यारे बच्चों बतलाओ मैं हूँ कौन, सितारा। ठीक है, दूसरा हाथी है, गणपति जैसा मुंह है मेरा, काया खूब विशाल, सबसे बड़ा जानवर हूँ मैं, मस्त है मेरी चाल। तो इसका आंसर है हाथी। तीसरा चिराग, मेरे रहने पर अंधेरे की नहीं चल पाती, मेरे दो साथी है तेल और बाती। तो इसका आंसर है चिराग। चौथा पाठशाला, ज्ञान का मंदिर है, ज्ञान का मंदिर हूँ, सरस्वती का घर हूँ, आओगे यदि मेरे पास पाओगे विद्या का प्रकाश। क्वेश्चन टेन है, दिए गए शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए। तो इसका आंसर है अभिवादन, अभ्यास, चिराग, प्रगति, महकना, विनय, शामर, संग्राम, संध्या, हमदर्द। क्वेश्चन इलेवन है, इस पाठ में आए प्रशासकीय प्रशासकीय शब्दों की सूची बनाकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। प्रशासकीय शब्द वाक्य, अधीक्षक, मैं थाने में जाकर अधीक्षक से मिला। प्रभाव, सेकंड प्रभाव, फिल्म प्रभाव आज बंद है, बंद था। थर्ड वरिष्ठ, वे यहाँ वरिष्ठ अभियंता है। कनिष्ठ, कनिष्ठ अधिकारी योग्य व्यक्ति है। फिफ्थ सचिव, मंत्री ने अपने सचिव को बुलाया। पेज नंबर सेवनटीन ट्वेल्व, दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहला है दयावान, दयावान का आंसर है राजा बहुत दयावान था। सेकंड मूल्यवान, समय सबसे मूल्यवान वस्तु है। थर्ड कृपालु, संत कृपालु होते हैं। फोर्थ थोड़ा सा, दाल में थोड़ा सा नमक ज़्यादा है। फिफ्थ अच्छा, मोहन एक अच्छा लड़का है। सिक्स सुंदर, उद्यान में सुंदर फूल खिले हैं। सेवन्थ प्रिय, गुलाब मेरा प्रिय पुष्प है। ठीक है, तो इसी के साथ इस वीडियो में ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।